Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारी Volkswagen Vento 2015 मॉडल के बारे में। आज से तकरीबन चार साल पहले यानी कि 2019 में हमने ये सेकंड हैंड मार्केट से परचेस की थी। आ, मैंने तीन साल पहले भी एक वीडियो डाला था इसके ओनरशिप रिव्यू के बारे में। तभी ये गाड़ी तकरीबन दस हज़ार किलोमीटर चली थी। आज इसने हमारे पास चालीस हज़ार किलोमीटर कंप्लीट कर लिया है। आ, अभी इसका Odo नाइन्टी थाउजेंड किलोमीटर्स दिखा रहा है। जब हमने परचेस की तब ये फिफ्टी वन थाउजेंड चली हुई थी। ये 2015 की हाईलाइन मैनुअल 1.5 TDI Vento है। इसके बारे में मैंने आपको बहुत सारी बातें तीन साल पहले जब मैंने वीडियो डाली तब बताई थी। अभी हमारे पास इतना लंबा टाइम हो गया है तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक और वीडियो बना ली जाए इसकी ओनरशिप के बारे में। देखिए, मेजर तो आज तक हमारे इस गाड़ी में कुछ भी खर्चा नहीं आया है, यानी कि इसका कोई भी पार्ट बिगड़ा नहीं है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैंने अपनी अपनी चैनल पे डी आई वाई वीडियो यानी कि डू इट योरसेल्फ, मतलब कि मैं इसकी सर्विस और जो भी कुछ इसका मेंटेनेंस होता है वो मैं खुद से ही करता हूँ। तो आज तक ये गाड़ी कभी भी सर्विस सेंटर भी नहीं गई है। इसकी जो मेजर सर्विस होती है वो मैंने इसकी तकरीबन चार बार ख़त्म, चार बार कर ली है और आज तक एक भी बार मुझे सर्विस सर्विस सेंटर विजिट नहीं करना पड़ा है। मैं घर पे ही इसकी सर्विस करता हूँ। और हमने जो पार्ट्स चेंज किए हैं उसमें मेजर है एक तो हमने ब्रेक पैड्स चेंज किए हैं, जो कि मैंने अपनी जो फर्स्ट वाली वीडियो थी उसमें भी बताया था। और अब तक इसमें दो एबीएस सेंसर चेंज हो चुके हैं। एबीएस सेंसर इसके महंगे आते हैं, वो आप अगर कंपनी में जाएंगे तो आपको 4500 कोट करेंगे एक सेंसर के। लेकिन मैंने उसके लिए भी एक वीडियो डाल रखी है अपनी चैनल पे कि किस तरह आप बहुत सस्ते में यानी कि पंद्रह सौ रुपये में घर पे ही एबीएस सेंसर चेंज कर सकते हैं। और इसका एक स्कैनर यानी कि वीसीडीएस केबल भी मैंने ले रखा है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, ताकि मैं इस अगर इसमें कुछ एरर वगैरह आती है तो मैं खुद से ही स्कैन कर पाऊँ, क्योंकि यहाँ से ऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर तो तकरीबन 200 किलोमीटर दूर है राजकोट में। आज तक वैसे कभी भी ज़रूरत ही नहीं पड़ी है ऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर या किसी भी गैरेज में विजिट करने की, क्योंकि ये प्रॉपरली मेंटेन्ड में रखता हूँ और टाइम टू टाइम इसकी सर्विस होती है। आ, हमारा यूज़ काफ़ी कम है तो ये गाड़ी पंद्रह हज़ार किलोमीटर तो एक ईयर में नहीं चल पाती, तो सात आठ नौ दस या जितने भी दस हज़ार किलोमीटर जितने भी चलती है उसके बाद मैं इसकी सर्विस कर ही डालता हूँ, क्योंकि कंपनी ने मेंशन किया है कि एक साल में एक बार इसकी सर्विस होनी चाहिए तो होनी चाहिए।
तो इसमें आपके चार फ्यूल फिल्टर्स और इंजन ऑयल ये सब मैं घर पे ही चेंज कर लेता हूँ। तो और मैंने इसका एक बार पोली वी बेल्ट, जो अल्टरनेटर बेल्ट भी बोलते हैं, उसे भी अपने हाथ से हाथों से ही चेंज किया है। तो उसके अलावा मुझे आज तक इसमें कुछ भी पार्ट, मतलब मेजर पार्ट चेंज नहीं करने पड़े। जो पार्ट वियर एंड टीयर होते हैं वो तो हालांकि हमें चेंज करने ही होते हैं। इसके सस्पेंशन की बात की जाए तो सस्पेंशन में कुछ आवाज़ ये 10 से बारह हज़ार किलोमीटर पहले करने लगी थी, तो उसके लिए हमने इसमें स्टीयरिंग के जो टाई रोड्स और जो रबर पार्ट्स होते हैं वो चेंज किए हैं, बाकी कुछ चेंज नहीं किया है। तो अगर दूसरे पार्ट्स की बात की जाए तो हमने इसके वियर एंड टीयर पार्ट में हमने एक बार अपोलो के टायर्स डलवाए इसमें, जो कि मैंने गाड़ी, हमने जब गाड़ी परचेस की उसके दस बारह हज़ार किलोमीटर के बाद ही चेंज करवा लिए थे, और हर पाँच हज़ार किलोमीटर पे इसके टायर हम रोटेट करवाते हैं। तो आज तक इसके टायर भी काफ़ी बढ़िया कंडीशन में है। हालांकि टायर की लाइफ चार से पाँच साल तक होती है, तो पाँच साल बाद जितने भी आपके टायर वियर है आपको चेंज करवाने ही होते हैं। अभी इस टायर्स के साथ तीन साल कंप्लीट हो गए हैं, तो और दो साल ये आराम से चल सकते हैं। सबसे अभी हम बात करते हैं इसके प्रोज के बारे में। आ, अभी चार साल चलाने के बाद मैं आपको ये आ, सभी चीज़ें बता सकता हूँ। सबसे मेजर इसका जो प्रो है, यानी कि जो फ़ायदा है, वो ये है कि आज तक गाड़ी ने 2015 यानी कि सात साल पूरे कंप्लीट कर लिए हैं, लेकिन इसमें आप कहीं पे भी एक भी रस्ट का स्पॉट नहीं देख सकते। आप बॉडी का कोई भी पार्ट ले लीजिए, मैंने देखा है आजकल की कुछ गाड़ियों में दो साल या तीन साल में रस्टिंग डोर्स में और ये आ, सभी चीज़ों में रस्टिंग स्टार्ट हो जाती है। आप इस गाड़ी में एक भी पार्ट में रस्टिंग नहीं देख सकते। अगर पार्ट रिपेंट हुआ है तो रस्टिंग होगी, क्योंकि उसकी पेंट की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होगी, लेकिन इस गाड़ी में रस्टिंग का एक भी स्पॉट या बबल आज तक नहीं बना है। हालांकि जब ये गाड़ी आती थी तब कंपनी सात साल की वारंटी देती थी अपने पेंट पे, लेकिन फिर भी मैं ये श्योरली कह सकता हूँ कि इसका जो बॉडी पार्ट और पेंट की क्वालिटी है वो आज भी कोई गाड़ी कोई भी दूसरी कंपनी मैच नहीं कर सकती इंडिया में। ये स्कोडा वीडब्ल्यू और स्कोडा ग्रुप अपनी लीग से बाहर था पूरा, क्योंकि इतनी प्राइस में, इतनी कम प्राइस रेंज में ये लोग ही सिर्फ क्वालिटी प्रोवाइड करते थे। आ, मैंने और भी कई गाड़ियां देखी है, जैसे कि होंडा की हो गई और सुजुकी और ह्युंडई, इसमें तो पेंट के प्रॉब्लम्स रहते ही है, बबल्स तो सात या आठ साल में कहीं पे भी आपको देखने को मिलेंगे। और जो इसके जो बॉडी पार्ट्स जो आज फील होते हैं, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो अनमैचेबल है। इसके इंटीरियर पार्ट्स में आज तक कोई भी रेटलिंग की साउंड भी नहीं है। आप कोई भी पार्ट आप देख लीजिए, इसके पार्ट्स महँगे ज़रूर है, लेकिन इसमें आपको कभी भी रेटलिंग वगैरह की नॉइज़ अगर आपने खोला नहीं है तो नहीं आएगी। इसके एसी वेंट्स काफ़ी डेलिकेट है, वो तो प्रॉब्लम है ही पोलो और वेंटो में, लेकिन आज तक हमने केयर की है, इसलिए इसका कोई भी पार्ट हमने इंटीरियर का चेंज नहीं किया है। हालाँकि ये टच स्क्रीन वाला प्लेयर है, वो मैंने वीडियो डाल रखी है, उसमें हमने ये रिवर्स कैमरा के लिए इंस्टॉल किया है। ये ओरिजिनल जेन्यून VW का है, आर सी डी थ्री फोर्टी। हमने आर सी डी थ्री ट्वेंटी लगा था यहाँ पूरा बटन वाला, वो निकाल के ये लगाया है। तो इसमें रिवर्स कैमरा भी हमने इंस्टॉल किया है, वो भी आप मेरी चैनल पे चेक कर सकते हैं। इसकी साउंड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। आ, इसकी जो ये लेदर मटेरियल है, ये जो सीट का, वो भी काफ़ी बढ़िया है। इसकी जो बटन्स की क्वालिटी है वो टॉप नॉच है। ये जो फील है आज तक वही सेम फील है जो हमने जब तक जब लिए थी। और अभी मैं फ़ोटोज़ डालूंगा कार की, आ, उसमें आप देख सकते हैं इसका कलर हमारा वाइट है। बिल्कुल भी आज तक अगर हम अगर नंबर प्लेट निकाल के और पूरी गाड़ी आ, पूरी तरह से आ, मतलब वॉश करके रखते हैं तो कोई भी ये नहीं कहेगा कि ये पुरानी, मतलब सात साल पुरानी गाड़ी हुई है। आ, इतनी बढ़िया क्वालिटी है। और सबसे मेन चीज़ मुझे अच्छी लगी वो है इसकी माइलेज। आपको हाईवे पे आसानी से इक्कीस से बाईस की ये माइलेज निकाल के देगी एसी में, तो वो भी काफ़ी बढ़िया बात है इसकी। कॉन्स के बारे में देखो, ये सब्जेक्टिव है सबके लिए, क्या क्या चीज़ें आपको पसंद नहीं है। आ, एक तो इसकी साउंड बहुत ही बाहर से ट्रैक्टर जैसी, मतलब अभी इंजन तो बहुत ही स्मूथ है, लेकिन जब इसका एसी के साथ फैन होना ऑन होता है तो कुछ लोगों को ये साउंड पसंद नहीं है। इंजेक्टर नॉकिंग मेरी गाड़ी में बिल्कुल नहीं है, तो वो मतलब एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं कर रही, लेकिन जो इसका इनबिल्ट आवाज़ है वही थोड़ा ज़्यादा रहता है, लेकिन अंदर आपको ज़रा भी महसूस नहीं होगा। आ, कुछ लोग तो ये अंदर बैठ के पहचान भी नहीं सकते कि ये पेट्रोल है या डीजल वाली गाड़ी है। इतनी इसकी कैबिन जो इतनी साइलेंट है। और बाकी तो इसके कोई इसमें कुछ भी दिक्कत आज तक हमें फेस नहीं करनी पड़ी। आ, इसकी सर्विस थोड़ी महंगी है। इसका इंजन ऑयल जो five W forty five zero five point zero one हमें लेना पड़ता है, वो थोड़ा महंगा है। आ, इसका इंजन ऑयल ही तकरीबन हमें चार हज़ार का पड़ता है, तो पूरी सर्विस अभी हमें साढ़े आठ से नौ हज़ार में पड़ती है। लेकिन वो टोटली वर्थ है अगर आप ओरिजिनल पार्ट्स डलवाते हैं, क्योंकि इसमें आज तक कोई भी दूसरी दिक्कत हमें फेस करने को नहीं मिली है।
ये आसानी से इसका पिकअप भी काफ़ी बढ़िया है। और जैसे कि आप देख सकते हैं अभी तो बी एस सिक्स और बी एस सिक्स आने के बाद कंपनीज और गवर्नमेंट रूल्स काफ़ी स्ट्रिक्ट कर रही है। तो अगर आप भी सोच रहे हैं कि सेकंड हैंड में डीजल वेंटो या रैपिड खरीद रहे हैं तो अभी भी टाइम है, आप खरीद लीजिए। क्योंकि कुछ सालों बाद ये डीजल गायब हो गायब हो जाएगी। ये जो मज़ा है डीजल का, टॉर्क का, वो गायब होने वाला है। तो आप जब तक ये अभी हमारे पास अवेलेबल है तब तक आप इसे इसे एंजॉय कीजिए। 2019 या 19 तक इसकी डीजल वेरिएंट अवेलेबल थी, तो आपको सेकंड में 2019 तक का अगर कुछ कोई वेरिएंट मिलता है तो बिंदास खरीद खरीद लीजिए। इसके जैसी माइलेज आपको और किसी भी गाड़ी में नहीं मिलने वाली। हाँ, लेकिन आज भी मैं उस पुराने वीडियो की तरह आज भी मैं बताना चाहता हूँ कि इसका ऑटोमेटिक डीएसजी जो सेवन स्पीड आता था वो अवॉइड कीजिए डीजल में, आ, किस क्योंकि उसके मेंटेनेंस के काफ़ी किस्से हमने कई सारे ऑनलाइन फोरम्स में और फेसबुक ग्रुप्स पे पढ़े हैं, तो उसे अवॉइड कीजिए। अगर आपको फाइव स्पीड मैनुअल मिलती है 1.5 tdi तो बेझिझक आप उसे खरीद लीजिए। आप सात से दस साल अगर इसे के इसको रखते हैं, प्रॉपरली मेंटेन करते हैं और मेंटेन की हुई गाड़ी ली है तो इसमें कुछ भी नहीं होने वाला। इसका जो इंजन है वो काफ़ी रिलायबल है। आ, इसकी जो सब लोग बोलते हैं कि इसमें मेंटेनेंस आता है, मेंटेनेंस आता है, लेकिन वो अगर आपको पुरानी सेकंड हैंड में कोई बैडली यूज्ड गाड़ी मिल गई और बैडली अब्यूज्ड गाड़ी मिल गई तो आपको दिक्कत होने वाली है। लेकिन अगर आप इसका टाइम टू टाइम, अभी इसका नाइन्टी थाउजेंड हुआ है लेकिन सात साल हुआ है, इसका टाइमिंग बेल्ट तो एक लाख और दस हज़ार किलोमीटर पे हमें चेंज करना होता है, लेकिन सात साल हो चुके हैं तो हम इसका टाइमिंग बेल्ट अभी मेंटेनेंस के तौर पे चेंज कर देंगे। क्योंकि आपने सुना होगा अगर टाइमिंग बेल्ट टूटा तो वाल्व्स जो इसके इंजन के होते हैं वो बेंट हो सकते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा खर्चा करवाएगी। लेकिन अगर मैं ऑनर्स मैनुअल के हिसाब से आप सब कुछ पार्ट्स और सभी चीज़ें चेंज करते हैं तो आपको कभी भी कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाली, ये पक्का है। इसमें जो मेजर प्रॉब्लम्स थी वो थी एक एबीएस सेंसर की, वो भी मैंने आपको दिखा दिया आप किस तरह से सस्ते में करवा सकते हैं। और इसके जो पूरे सारे पार्ट्स है, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, लेकिन इसके सारे पार्ट्स आपको बूडमो पे आसानी से मिल जाएंगे। अगर आप गांव में भी रहते हैं, अभी तो कुरियर सर्विस काफ़ी अच्छी हो गई है, तो आप पार्ट अपने आप से मंगवा लीजिए। और अगर आपको पसंद नहीं है डीआईवाई तो आप किसी अच्छे मैकेनिक से इसे खुलवा लीजिए। हमारे वीडियोस भी काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं हमारे सब्सक्राइबर्स को।
इसका बाकी है कि आर्मरेस्ट का लॉक टूट चुका था तो उसका भी हमने जुगाड़ किया है। बाकी तो कुछ नहीं है इस गाड़ी के बारे में। इसके बाद जो पेट्रोल वेरिएंट्स आए थे वो भी काफ़ी अच्छे हैं, one point zero T S I वाले, वो भी काफ़ी पंची है, लेकिन उसमें माइलेज की दिक्कत तो रह, रहती ही थी। तो पेट्रोल और डीजल में ये माइलेज का डिफरेंस तो कुछ भी आप कर लो रहने ही वाला है। पेट्रोल में अगर आप पूरा पिकअप लेते हैं और अच्छे से यही गाड़ियाँ चलाते हैं तो आपको तकरीबन फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन तक माइलेज मिलेगी, ट्वेंटी टू तक ये नहीं जा सकती। अभी तो पेट्रोल और डीजल में काफ़ी कम डिफरेंस है, तो आप वो देख सकते हैं, आपके यूज़ के हिसाब से आप खरीदिए, लेकिन अवॉइड मत कीजिए। अगर आपको पोलो, वेंटो और रैपिड और एमियो ये गाड़ियाँ अगर आपको किसी भी आ, कुछ लोग कहेंगे कि इसमें ज़्यादा पैसे नहीं डालने चाहिए। सेकंड हैंड में अभी डीजल बंद होने के बाद इसकी रीसेल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। मैंने जब आ, जब मैंने इंक्वायरी की थी पोलो या पोलो डीजल के लिए तो तभी मुझे पता चला कि अभी पहले से ज़्यादा इसकी रीसेल है, क्योंकि डीजल अभी बैन हो चुका है। आ, मतलब डीजल गाड़ियाँ ही नहीं बना रही है कंपनी, तो थोड़ा बहुत आ, ये दिक्कत है। तो अगर आपको ये, अगर आपको कुछ भी क्वेरी है सेकंड हैंड या वेंटो या पोलो या एमियो या रैपिड के बारे में, तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। आ, मैं अपना इंस्टाग्राम यहाँ पे टैग कर रहा हूँ, इंस्टाग्राम हैंडल। और अगर आपको कुछ भी, हमारे काफ़ी सारे फेसबुक में ग्रुप्स भी, फेसबुक और व्हाट्सएप पे भी ग्रुप्स हैं, और वी सी डी एस क्या चीज़ होती है वो भी मैंने एक वीडियो बना रखा है। अगर आपको कुछ भी क्वेरी है या कुछ भी आप जानना चाहते हैं इन गाड़ियों के बारे में तो हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम ऐसी ही वीडियो डालते रहेंगे। Thank you.